नमस्कार दोस्तो एनालिकल लेजिलेशन्स में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है राहुल गुपता आज हम चर्चा करने जा रहे हैं US गौर्पेंट के द्वारा Chinese Consulate को बंद करने के फैसले के उपर क्यों Chinese Consulate को बंद करने का फैसला लिया गया US गौर्पेंट के द्वारा और इस पर चैना का क्या रियक्सन आया है इन सबी विशेपर आज हम इस वीडियो के माद्यम से आपसे चर्चा करेंगे चर्चा करने से पहले मैं आपसे कहना चाओंगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बैल आइगेन को प्रेस कर लें जिससे हमारे चैनल के माद्यम से जो भी वीडियो बनाई जा रही है उसकी लेटिस लेटिस अपने हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तो आइए जानते हैं क्या है कंसुलेट को बंद करने का पैसला अमेरिका ने हुस्टन केष्टी जिए दूत्रवास को 72 गटे में बंद करने का दिया लिए यह क्या है वाडिप जी दूताबास इसको ए चीनी वाड़ीजिक दूतावास है जिसको बंद करने का फैसला US गवर्मेंट के दोरा लिया गया है आई उस वज़े के जानने थे आखिर बंद करने का फैसला क्यों लिया गया है अमेरिका के विद्येस मंत्री हैं Foreign Minister जो Mike Pompeo ने गुर्वार को चीनी दूतावास में की गई करवाई को जायस ठहराया है और उनका कहना है कि चीन का जो हिस्टन इस्ति में वाड़ीजिक दूतावास जो कंसूलेट है उसमें जासूसी का काम चल रहा था और वो जासूसी का एक अड़ा बन चुगा था चीन के इस कंसूलेट से गयर कानोनी गजविदिया चल रही है ऐसा उनका कहना है और उनका कहा है कि यहां से अमेरिकी कंपनियों की गुप्त व्यापारिक सूचना चुराने का का काम हो रहा था मतलब माइक पंपियों का कहना है जो अमेरिकी कंपनियों की सीक्रेट हैं वेपार के संबंदेद वो चुराने का काम कंसुलेट कर रही थी चाहिना की चीन ने बहुतिक संपता चुराई है और ट्रेट सीक्रेट चुराई है ऐसा Foreign Minister Mike Pompeo का कहना है जिसकी वजए से वहां के लाखों अमेरिकी नागरिकों को अपनी नौकरी गवानी पड़ी है जो इसका कारण बताया है कि चीन ने हमारी बहुतिक संपता को चुराई है और ट्रेट सीक्रेट चुराई है जिसकी वजए से जो यूएस के नागरिक थे उनको अपनी नौकरी गवानी पड़ी है ऐसा माइक पॉंपियों का कहना है दोस्तों आए जान लेते हैं कि Consulate और Embassy में क्या डिफरेंस होता है एक वाड़ी दूतावास जिसको हम इंगलिस में Consulate कहते हैं का एक दूतावास का छोटा संस्क्रण है जिसको Embassy बोलते हैं और आम तोर पर एक ऐसे देश के परेटन सहर में स्थित है लेकिन राजधानी में नहीं जो Consulate होता है वो किसी देश के परेटन सहर में होगा लेकिन राजधानी में नहीं होगा और इसका काम क्या है इस तरह के वीजा जारी करने के वैपार संबंदी में साहता मतलब इस तरीके के वीजा जारी करने के जो वैपार में साहता करते हो और प्रवासियों, परेटकों और विससक्यों की देखवाल के रूप में मामूली राजनेक संबंदी माम लोग को समालते हैं इन कार्यों को देखते हैं और आए एक दूतावास बड़ा और वाड़ीचिक दूतावास से ज़्यादा महत्पूर्ण है मतलब जो एक इस्थाई रूप में वरणित है जो एक राजनीक मिसन है जो आम तोर पर किसी देश की राजधानी में ही इस्थित होगा मतलब konsulate परिटन सहर में होगी देश की और जो आपका MBC होगा वो किसी भी देश की राजधानी में ही होगा अन सहरों में नहीं होगा इसके काम क्या है प्रमुक राजनिग मुद्ध से न numero के लिए जो राजनिग मुद्ध है उन से नalis नि प्ठने के लिए और विदिशों में अपने नागरिकों के अधिकार के सरंड़ शड़ के लिए जो वहां पे विदिश में उसके नागरिक रह रहे हैं। उनके अधिगारों की सरणर्षड करना इसका MBC का काम है ये था डिफरेंस कंसुलेट और MBC के बीच में इंस्टन में चीनी महावारीज दूतावास के अंदर जले दस्तावेच जब बहात्र गंटे के अंदर वहां कंसुलेट को बंद करने का फैसला लिया गया तो जो आपके कंसुलेट के अंदर करमचारी थे उन्होंने वहां अंदर कंसुलेट के अंदर जो भी डाकूमेंट इस्तित से रखे हुए थे उनको जलाने का काम किया क्यों काम किया है आई उसको देखते हैं दूतावास से थोड़ी दूरी पर रहने वाले एक सक्ति सिकायत पर वहां है वो 3417 मांट्रो बलेवार्ड है ठीक है दोस्तों अगर कोई वज़े ना थी तो क्यों वो धस्तावेश जलाएगे कोई ना कोई वज़े जरूरी ही रही होगी इसलिए वो धस्तावेश चलाय जाह रहे थे ठीक है दोस्तों इस विसमी मैं ज्यादा इस वीडियो में चर् जा रहे थे जो हिस्टन की पुलिस और अगनी समन अधिकारी разные जो धस्तावेस्ट जलाय जा रहे थे उनके परताल कर रहे हैं कि वह धस्तावेस्स संबंदित थे क्या वह सही में एक सीक्रेट थे व्यपार से संबन्दित, इन सभी विस्वेव, वह इसमें जाज कर रहे हैं, पुलिस को कंसुलेट के अंदर उसने नहीं दिया गया, क्योंकि कुछ डिप्लोमेट राइट्स होतें कंसुलेट के, जिसकी वज़े से पुलिस अंदर नहीं जा सकती थी, जो भी Consulate होते किसी भी देश के Consulate के अंदर, उस देश की POLIS तब तक entry नहीं कर सकती है, जब तक Consulate इजाजन ना देते, ये थी वज़े कि POLIS को घंटो बाहर खड़ा रहना पड़ा, उसके बाद Consulate की इजाज़त होने के बार उसके अंदर पुलिस को प्रिवेस मिला चीन ने टेकसास में चीन दूतावास को बंद करने के आदेश पर जताया कड़ायत राज जाहिरे दोस्तों यह जो टेकसास के हिस्टन में जो कंसुलेट था जो चाइना का था जिसको बंद करने का फैसला यूस गवर्मेंट के दोर लिया गया था उस पे चाइना का रियकसन आना सुभावी कसी बात है उनका कहना क्या है यहां इस्टित चीनी दूतावास ने हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं जो चीन दूतावास है वहाँ पे हिस्टन में इस्थित उसने कहा है कि हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं और हिस्टन में चीन के वाड़ेजिक दूतावास को अचानक बंद करने के आदेश का दर्ता से विरोध करते हैं मतलब हिस्टन में जो कंसुलेट है चाइना का उसका कहना है कि जो हमारा कंसुलेट बंद किया जा रहा है उसका हम घोर विरोध करते हैं दूसरी तरब क्या है दूसरी तरब यह हुआ कि अमेर्की प्रतिनीद सभाने रास्ती रच्छा प्राधिकरण अधिनियम जिसको एन डी एए में संसुधन को सरुमत्सिय पारित किर दिया गया इसमें गलवान घाटी में भारत के खिलाब चीन की आकरमरता और दच्छ्छ ची चीन की बढ़ती छेत्री दमंगई पर निसाना साधा गया है और साथ ही कहा गया है कि चीन ने करोना के बहाने भारती छेत्र पर कबजा करना चाहता था क्या है चीन जो है अपने आस पास के लगबख छे देशों के साथ सीमा विवाद चल ला है उसका और दच्छडी चीन सागर में भी उसने अपनी दबग गई निखाई है इस सभी मामलों के उपर चाइना को घिरा गया है जिसमें यूएस ने ये बताया है लोगों को और एक वज़े ये भी रही है कि कुरोणा के बहाने बारती चित पर भी चाइना का कपचा करना चाहता था ये भी इस मुद्दे को इस मीटिंग में उठाया गया चीन का प्लटवार अमेरिका में चेंगदू का वाड़िज दूतावास बंद करने को कहा चीन का रियक्सन आया कि अमेरिका का जो चेंगदू में वाड़िज दूतावास है उसको 22 घंट गे अंदर बंद करने को कहा गया है क्या है इसकी खास बाते चीन ने अमेरिका के सीचुवान प्रांत के चेंगडू में इस्थित वाड़िजिक दूतावास को बंद करने का आदियस दे दिया है मतलब कि US ने जब यह फैसला किया कि हिस्टर में इस्तित चाइनिस कंसुलेट को बंद करने का तो उसके प्लट वार में चाइना ने भी एक डिसीजन लिया कि जो चेंग दू में अमेरिका का वाड़िजिक दूतावासी जो कंसुलेट है उसको बंद किया जाए क्योंकि वहाँ से भी कुछ सीक्रेट चाइना के चुराय जारे ऐसे उन्होंने कहा है अमेरिका और चीन में नियू कोल्ड वार की असंका बड़ी नियू कोल्ड वार क्या होता है इसमें प्रत्य शुरूप से लड़ाया नहीं होती लेकिन परोश शुरूप से आप युद कह सकते हैं होता है यह होता है नियू कोल्ड वार कोल्ड वार इसको बोलता है इसमें परोश शुरूप से लड़ाया होती है दुनिया की दो सबसे बड़ी अर्थविवस्ताओं के 20 तनाव बढ़ गया है जाहिल से वाते दोस्तों ये दुनिया की दो बड़ी अर्थविवस्ताओं वाले देश हैं जो लगबग 40% वेपार में भागीदारी करते हैं दुनिया के चाइना और यूएस देश में नुवंबर में होने वाली राशपती चुनाव से पहले राशपती डोनाटरम द्वाराचीन के खिलाब कड़े कदम उठाने के सिल्सले में या नया कदम है वैसे उन्होंने कई कदम उठाये हैं लेकिन उसमें एक नया कदम उठाया है इसलिए क्योंकि नुवंबर में चुनाव आने वाले हैं तो उनको एक चुनावी मुद्दा भी चाहिए इस चुनावी मुद्दे का फाइदा उठाकर वो दुबार राशपती बनना चाहेंगे इसलिए उन्होंने ये ऐसा किया है ये भी एक वज़े हो सकती है अमिरिका में चीन के छे माहा वाडिज दूतावासों में एक को बंद करने का तनवा बढ़ गया है इस वज़े से तनवा उतपन हो गया है चाहिना और युएस के बीच में दोनों देशों के बीच में न случаवल करोना वाइरस संक्रमों को लेकर कई बार अंटोलान ट्रम ने अमेरिका अमेरिका के जो डोलान ट्रम राजपती हैं उन्होंने चाइना को चाइना को इस बात के लिए भी दोसी ठहरा है कि ये करोना वाइरस चाइना के द्वारा फैलाया गया है और वाइरस दच्षिड चीन सागर में चीन के दावे को लेकर भी तनाव चला है दच्षिड सागर में जो 90% हिस्से पर चीन ने कपचा कर रखा है उसको लेकर भी अमेरिका और चीन आमने सामने हो चुके हैं और होने की आसंगा भी है और ये तीसरे विश्यूद की एक समझ लीजी आप अलार्म है इसलिए ये चाइना के द्वारा और यूएस के बीच में जो मद्भेत उत्पन हो रहे हैं आप इन बातों को इस समझ सकते हैं कि इन दोनों के बीच में हो सकता है कि आने वाले समय में आप सभी लोग तीसरे विश्यूद को देखेंगे तो ये थी ये चर्चा कंसुलेट के ओपर आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अगर आपको अच्छा लगया है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कोई भी अच्छे सुजाओं हूँ आपके पास तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मिलते हैं नए टॉप कि अधानी कि अधानी कमें लगया होगा वीडियो को लेग दो आपको ये ओम सुजाओं हुआँ करें अधान मिलते हैं